दोस्तों आज कल डेंगू का कहर बढ़ता ही जा रहा है शायद ही कोई ऐसा घर हो जहां डेंगू ने आकरमन ना किया हो और डॉक्टर के पास इसका कोई इलाज नहीं है वो सिर्फ ग्लूकोस की बोतल चड़ा देते हैं और साथ में एंटिबायेटिक्स इंजेक्शन और उसक करीर में हर रोज हजारों प्लेटलेट्स के तूटने और निर्माण होने की प्रक्रिया चलती रहती हैं प्लेट्स की संख्या 1.5 लाक से कम होने पर उसे प्लेट्स की कमी या थ्रॉंबोसाइटोपीनिया कहा जाता है । Creator के देखने में आ रहा है वो है प्लेट्स का लगा हो सकता है ऐसे में रोगी को प्लेटलेट्स चढ़ाना बहुत जरूरी हो जाता है जब कभी हमें कोई चोट लगती है और कहीं से रक्त स्त्राव या ब्लीडिंग शुरू होती है तब इस रक्त प्लेटलेट्स की संख्या बेहत कम हो जाने पर रोगी को अंधरूनी रख्तिस्त्राव शुरू हो सकता है जैसे कि नाक या दाथ से खून निकलना पेशाब में खूनाना चमडी के नीचे लाल थक्के जमना ऐसे लक्षन नजर आने पर रोगी को तुरंत उपचार करना चाहि जिससे आप अपने प्लेटलेट्स की संख्या बढ़ा सकते हैं इसमें सबसे पहले है पपीता जी हां दोस्तों प्लेटलेट्स की संख्या बढ़ाने के लिए पपीते के पत्तों का रस सफलता पूर्वक प्रयोग किया जा रहा है 2009 में मलेशिया में हुए एक अध्यन में ये निशकर्ष निकाला गया कि डेंगू बुखार में ताजे और स्वस्थ पपीते के पत्तों का रस देने पर प्लेटलिट्स काउंट बढ़ने में सहायता मिलती है पपीते के पत्ते का रस आप अपनी शमता के अनुसार 10 से 20 मिलिलीटर दिन में 2 से 3 बार ले सकते हैं अगर आपको इसे पीने से उल्टी होती है तो ये नहीं लेना चाहिए पपीते का फल खाते समय पका हुआ फल ले और उसे खा ले दूसरा है गेहू ज्वारा यानि की हीमोगलोबिन सफेध रक्त पोशी और रोग प्रतिकार शक्ति बढ़ाने में भी सहायता होती है तीसरा है चुकंदर दोस्तों चुकंदर में प्रचुर मात्रा में एंटि-अक्सिरेंट्स होते हैं और साथ में इसका सेवन करने से हीमोगलोबिन और प्लेटलिट्स की मात् में विटमिन के होता है प्लेटलेट की तरह विटमिन के भी शरीर में रक्तिस्त्राव होने पर खून को जमाने का काम करता है आप रोगी को कद्दू की सब्जी बनाकर दे सकते हैं फिर रोजाना 150 ml कद्दू का रस एक चमच शहद मिलाकर भी पिला सकते हैं पांचवा तरीका है गिलोई दोस्तों गिलोई का रस प्लेटलेट्स बढ़ाने में बहुत एहम रोल अदा करता है इसे लेने का तरीका है कि 10 गिलोई की बेल के टुकडे तोड़कर उसे 1.5-2 लीटर पानी में उबालें और उसमें 5-7 तुलसी के पत्ते थोड़ा सा अध्रक और दो चुटक की अजवाइन डालकर तब तक उबालें जब तक वो पानी आधाना रह जाए इसके बाद इसे ठंडा करके गुनगुना करके रोगी को खाली पेट देने से चमतकारी लाब मिलते हैं गिलोई का रस लेने के 30 मिनट तक रोगी को कुछ भी ना दें अगला तरीका है कीवी दोस्तों अनार अनार एक बेहत पॉष्टिक फल है इसमें आईरन की मातरा प्रचर होती है यह हीमोगलोबिन और प्लेटलेट की मातरा बढ़ाने में मदद करता है आप रोगी को अनार के दाने खिला सकते हैं इसे खाने से गैस भी नहीं बनती और रोगी का पाचन भी दूरी है व्यक्ति को रोजाना आठ से दस गिलास पानी अवश्य पिलाना चाहिए डेंगू में शरीर में पानी की कमी होना बहुत बड़ी समस्या होती है इसके अलावा दोस्तों कुछ उपयोगी सला हैं जिनने आप नोट कर सकते हैं प्लेटलेट्स की संख्या कम होने पर पेट के अंदर की तवचा लाल हो जाती है जिससे एसिडिटी और गैस की समस्या बढ़ जाती है ऐसी हालत में रोगी को कच्चा भारी तीखा और मसालेदार नहीं देना चाहिए चाय कॉफी शराब और धुम्रपान से दूर रहना चाहिए रोगी को एक साथ अधिक आहार देने की जगे थोड़ा थोड़ा आहार हर 20 से 30 मिनट में देते रहें प्लेटलिट्स कम होने पर बिना डॉक्टर की सलाह से कोई भारी दवा या चून लेने से हानी हो सकती है यदि रोगी तुलसी के पत्ते और पुदीना की पत्ती मूं में रखे तो मूं का स्वात जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करके जादा से जादा लोगों के साथ शेयर करें